Hello and welcome to civil engineering quick solution. तो आज हम बात करेंगे Asphalt और bitumen के बीच के डिफरेंस की। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Asphalt क्या होता है, उसके बाद bitumen देखेंगे, इनकी प्रॉपर्टीज़ देखेंगे। तो बात करते हैं सबसे पहले Asphalt की। Asphalt मिक्सचर है एग्रीगेट का, सैंडस्टोन का और हमारे सैंड का एंड bitumen का। इन सब के मिक्सचर को जैसे आप वीडियो में देख रहे हो, इसको बोलते हैं Asphalt. तो Asphalt को हम नॉर्थ अमेरिका में bitumen को भी Asphalt बोलते हैं, आप इसमें कंफ्यूज मत होना। कहीं पे हम bitumen को ही Asphalt बोलते हैं जैसे नॉर्थ अमेरिका में, और जैसे हमारे यहाँ पे Asphalt हम बोलते हैं मिक्सचर को, जिसमें एग्रीगेट होते हैं, सैंडस्टोन होता है और हमारा सैंड होता है और bitumen होता है। इसके अंदर जो परसेंटेज ऑफ bitumen होती है वो फाइव परसेंट होती है, यानी कि नाइन्टी फाइव परसेंट इसमें एग्रीगेट्स होते हैं और फाइव परसेंट इसमें क्या होते हैं, bitumen. तो जो नाइन्टी फाइव परसेंट एग्रीगेट होते हैं उसके अंदर भी थर्टी फाइव परसेंट हमारा इसके अंदर सिर्फ सैंडस्टोन होता है, यानी कि ninety five percent, ninety five percent में से सिक्सटी परसेंट हमारा क्या होते हैं, सैंड एंड एग्रीगेट्स। तो ये हमारा जो Asphalt है इसको हम जो रोड कंस्ट्रक्शन में यूज़ करते हैं, ये आपको याद रखना है। तो ऐसे करके इसके जो पॉइंट्स जैसे मैंने बताया आपको फाइव परसेंट इसके अंदर bitumen होता है, वो आपको याद रखना है। इसके बाद बात करते हैं bitumen की। bitumen जैसे आपको पता है एक बाइंडिंग मटेरियल है, यानी कि एग्रीगेट्स को जोड़ने के लिए जिस हम मटेरियल को यूज़ करते हैं उसको बोलते हैं bitumen. जनरली bitumen का कलर ब्लैक होता है और ये कैसे बनता है सबसे पहले हम इस बारे में बात कर लेते हैं। तो ये एक पेट्रोलियम का बाय प्रोडक्ट है, यानी कि जब हमारे पास कच्चा तेल आता है उससे हम पेट्रोल और डीजल बनाते हैं। उसके बाद हमारे कई तरह के प्रोडक्ट्स उससे बनते हैं, जिसमें bitumen एक प्रोडक्ट है जो कि पेट्रोलियम से ही बनता है। तो अब इसके बाद बात करते हैं इसकी कुछ जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनके बारे में। तो bitumen का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 150 डिग्री सेल्सियस से 170 डिग्री सेल्सियस तक होता है जनरली। उसके बाद इसके डिफरेंट टाइप्स के ग्रेड होते हैं, जैसे ग्रेड का नाम है V G ten, V G twenty, V G thirty, V G forty. यहाँ वी जी का मतलब होता है Viscosity grade, और जो टेन है, टेन का मतलब होता है टेम्परेचर, यानी कि जो टेन डिग्री से ट्वेंटी डिग्री टेम्परेचर पे जो हमारा, जिसको हम यूज़ कर सकते हैं उसको बोलेंगे वी जी टेन। तो ये जो हमारा वी जी टेन जो हमारा सबसे बिलो ग्रेड है, ये हमारा सबसे सॉफ्टेस्ट ग्रेड इसको हम बोलते हैं, यानी कि सबसे सॉफ्ट होता है ये जो हमारा ग्रेड, इसको हम इसको हम यूज़ करते हैं वेरी कोल्ड क्लाइमेट में, यानी कि जहाँ बहुत ज़्यादा ठंड होती है वहाँ पे हम इसको यूज़ करते हैं वी जी टेन को। और इसको जैसे मैंने आपको बताया, इसको हम यूज़ करते हैं टेन से ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस की कंडीशन में। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा वी जी ट्वेंटी। तो वी जी जैसे मैंने आपको बताया Viscosity grade और ट्वेंटी टेम्परेचर, तो इसको हम यूज़ करते हैं कोल्ड क्लाइमेट में। उसको हम वेरी कोल्ड में कर रहे थे, इसको हम करते हैं कोल्ड में, यानी कि जहाँ ट्वेंटी से 25 डिग्री सेल्सियस या 30 डिग्री सेल्सियस तक भी हम इसको यूज़ कर लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है V G thirty. V G thirty जो सूटेबल है वो हॉट वेदर के लिए और रेनी वेदर के लिए इसको हम यूज़ करते हैं। इसको हम यूज़ करते हैं अबव थर्टी डिग्री टेम्परेचर के अबव, जहाँ टेम्परेचर थर्टी डिग्री से ज़्यादा होता है वहाँ पे वी जी थर्टी को यूज़ करते हैं। उसके बाद बात आती है वी जी फोर्टी की। वी जी फोर्टी बहुत ही ज़्यादा विस्कस bitumen होता है हमारा, ये आपको याद रखना है। ये सबसे हाई विस्कोसिटी इसकी होती है और इसको हम यूज़ करते हैं अबव फोर्टी डिग्री के टेम्परेचर में, यानी कि जो वी जी थर्टी होगा वो थर्टी से फोर्टी डिग्री सेल्सियस के बीच में, और जो वी जी फोर्टी होगा उसको अबव फोर्टी के हम यूज़ करेंगे, फोर्टी डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के अबव यूज़ करेंगे। उसके बाद बात करते हैं इनकी जो हमारी डेंसिटी की। तो डेंसिटी से पहले आप एक बात और समझ लो, जो एट्टी बाई हंड्रेड जो हमारा ग्रेड होगा, पेनिट्रेशन वैल्यू जब एट्टी बाई हंड्रेड होगी तो हमारी डेंसिटी कितनी होगी, one zero zero nine point six K G per metre cube. अब आप पूछोगे ये एट्टी बाई हंड्रेड क्या है, तो इसमें एट्टी बाई हंड्रेड है पेनिट्रेशन वैल्यू, यानी कि जब bitumen का Penetration test करोगे और वहाँ पे पेनिट्रेशन वैल्यू हमारी आठ से दस एम एम आए तो उसको बोलेंगे हम एट्टी बाई हंड्रेड, और उस एट्टी बाई हंड्रेड पे जो हमारी डेंसिटी होगी वो होगी एक हज़ार नौ पॉइंट छः के जी पर मीटर क्यूब। ठीक है जी, ये आपको याद रखना है। तो ये सभी पॉइंट्स आपको याद रखने हैं कि कैसे हमारा bitumen बनता है, उसको बोलते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, और कितना इसका टेम्परेचर होता है, कितनी इसकी डेंसिटी होती है, कौन-कौन से ग्रेड्स होते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि इसमें आपको सब समझ आया होगा। अगर इसमें आपको कुछ ना समझ आया तो आप मुझे पूछ सकते हैं। Thanks for watching.